नमस्कार दोस्तों, ज़रा सोचिए, अगर आपके पास घड़ी ना होती तो क्या होता? क्या आज भी हम सूरज की रोशनी और hourglass से समय का अंदाज़ा लगा रहे होते? जी हाँ, यदि हमारे पास घड़ी नहीं होती तो आज के इस आधुनिक समय में भी धूप और hourglass की मदद से ही समय का पता लगाने के लिए मजबूर होते। इसके अलावा एक एक सेकंड के हिसाब से चलने वाली घड़ी भी सिर्फ कल्पना में होती, लेकिन इस कल्पना को हकीकत बनाया एक ताले वाले ने। उनके द्वारा बनाई गई घड़ी को पोमंदर watch के रूप में पहचान मिली। यह दुनिया की पहली ऐसी घड़ी थी जिसको एक जगह से दूसरे जगह लेकर जाया जा सकता था। इस घड़ी का आविष्कार जर्मन के नूर्नबर्ग शहर में ताला बनाने वाले पीटर हेनलेन ने वर्ष 1505 में किया था। खास बात यह है कि यह दुनिया की सबसे पुरानी घड़ी है जो आज भी काम करती है। घड़ी का डिज़ाइन एक तांबे के गोले पर बनाया गया है, जिस पर सोने का पानी चढ़ा हुआ है। इस घड़ी का उत्पादन मुख्य रूप से टॉर्सन पेंडुलम और कॉइल स्प्रिंग मशीन के द्वारा किया गया था। अपने जीवन काल में उन्होंने इसी प्रकार की कई घड़ियों का निर्माण किया, जिसे नूर्नबर्ग अंडा भी कहा जाता है। इसके अलावा उन्होंने 1541 में लिक्टेनो महल के लिए एक टावर घड़ी भी बनाई थी, जो आज भी चल रही है। घड़ी के आविष्कार के बारे में जानने से पहले आपको ये बताना बहुत ज़रूरी है कि इसका आविष्कार एक बार में नहीं हुआ। दरअसल पहले घड़ी की सिर्फ घंटे वाली ही सुई हुआ करती थी, फिर कुछ समय बाद मिनट वाली सुई आई और फिर सेकंड वाली सुई को लगाकर इसे पूरा किया गया। यह वजह है कि आधुनिक घड़ी के आविष्कार को लेकर कई तरह के विवाद हैं। रिपोर्ट के मुताबिक घड़ी में अगली सुई मिनट वाली सुई की खोज स्विट्जरलैंड के जॉस बर्गी ने साल 1577 को किया था। हाथ में पहनने वाली घड़ी को लेकर ऐसा कहा जाता है कि इसकी खोज फ्रांस के जाने माने मैथमेटिशियन ब्लेज पास्कल ने की थी। पास्कल ने ही कैलकुलेटर का भी आविष्कार किया था। साल 1650 के दौर में लोग समय देखने के लिए घड़ियों को अपनी जेब में लेकर घूमते थे, जबकि पास्कल जेब में लेकर घूमने वाली घड़ी में ही एक रस्सी बांधकर हाथ में पहनते थे, ताकि काम के दौरान वह आसानी से समय को देख सके। कई रिपोर्ट कहती है कि घड़ी का आविष्कार उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में पोप सिल्वेस्टर द्वितीय ने किया था, जिसके बाद यूरोप में तेरहवीं शताब्दी के आसपास घड़ियों का इस्तेमाल शुरू हो गया था। इतना ही नहीं, साल 1288 में इंग्लैंड के वेस्टमिंस्टर में बड़ी बड़ी घड़ियां भी लगा दी गई थी। आपको क्या लगता है, कमेंट करके ज़रूर बताएं।